हेलो एर्वन तो अड़ा सारे आंदा स्वागत है तो अड़े अपने यूटूब चैनल इट्स जी के गुर्जी थे हंजी एटिटी दे सेकेंड एग्जाम लई जर्नल साइंस ता जड़ा अज़िदा अपना टोपिक होवेगा हो हेगा जी मोशन कोशिश करांगे एक वीडियो चे ही सारा जड़ा टोपिक कंप्लीट करिए एस तो पहला जर्नल साइंस दा फर्स्ट पार्ट अप्लोड हो चुके है उस विच असी चैप्टर कीता सी मेटर इन आवर स्राउंडिंग्स जिन्नों तुसी बहुत ज़्यादा प्यार दिता है उस दे लई तो अड़ा सार्यां दा तनवाद ते इस वीडियो न भी तुसी उसे तरह वद तो वद लाइक करना है ते ज्यादा तो ज्यादा अपने दोस्ता नाल शेयर करना है जी समा साधे का बहुत कट है कोशिश करांगा बाकी देवी टोपिक एक एक ए इंपोर्टन चड़ियां डेफिनेशन ने ओकर ये फर्स्ट आंदा है जी विराम अवस्ता इंगलिश चे जिन्हों केंदेने रेस्ट विराम अवस्ता की हुदी है जेदो कोई वस्तू टाइम इंटरवल देनाल अपनी पोजिशन अपनी पोजिशन यानि की स्थान ना चेंज करें ना बदलें ता अपनी पोजिशन चेंज ना करें विराम अवस्ता विचे गिया है रेस्ट चेंगे जिवें दो कारान है अपन्ज मिंट चेंगे जड़ी गार है कि जड़ी आएक किलोमेटर डिस्टेंस तेया कर लेंदी है तो दुझी यह थे खड़ी है पांज मिंट चेंगे तो क्यों यह यह जड़ी फर्स्ट यह कार वोग विराम वस्ता विचेंगे तो दुझी आएक गेजी मोशन तो फर्स्ट यह जड़ी डेफिनेशन क्लियर होगी होगी तो आनों विराम वस्ता की उन दिया है टाइम इंटरवल देना जेकर कोई वस्तु है वो अपनी पुजिशन ना चेंज करें तो उन्हों अपा की कवांगे विराम वस्ता नेक्स्ट आप आपड़ते हैं मोशन हाँ जी नेक्स्ट डेफिलेशन है होगी जी मोशन दी यानि की गती विराम वस्ता ने बिल्कुल उल्टे गी है जेकर कोई वस्तु टाइम इंटरवल देना अपनी पुजिशन बदल दी है तो उन्हों अपके कहांगे गती गती विचेएगे तो रिपीट का दन्या जी जेकर कोई वस्तु टाइम इंटरवल देना अपनी पुजिशन अज़िशन बदल दी है तो उन्हों वस्तु के इंटिचे होएगी गती विच होगी नेक्स्ट डेफिनेशन अंदी है जी अपनी इक समान गती नेक्स्ट जड़ी डेफिनेशन ने गया होएगी है एक समान गती मिलिस चेकें देनों यूनिफॉर्म मोशन एक समान गती अज़िए एक समान गती की होँदी है जेकर कोई वस्तु समान समेत अंतराल नाले किया है समान गती ते करें समान गती ते कर दिया है तापा उनों की कमागे कि वस्तु किया गिया है यूनिफॉर्म मोशन चेक दिया है इंग्लिस चेकिया कहाज़िए एक्वल इंट्रों वोग टाइम इंट्रों ओफ टाइम ते कि होए इक्वल डिस्टेंस इक्वल डिस्टेंस जिवें एक्वल लेने आपा जिवें कोई कहा रहे गिया है तो स्टार्ट हों दिया है पॉइंट ए तो पॉइंट बी वल जारी है एक कंटे जड़े एक खंटे जह दस क्लो मेंटर चली तो दुझ्ये एक कंटे जह दस किलो मेंटर जल दिया है तो समान गतिणाल अपना माच्वल नहीं दस UK यूद्स कि कार जडी की कर रही है एक समान गतिनाल अपने डिस्टरंस है जो आपा पढ़ देया है समान गती नेक्स्ट जेडी डेफिरेशन आजया देजी आजया समान गती दे इंगलिज चे कहें देया है नोन यूनिफोर्म मोशन एस विची की हुँदा जी समा जड़ा हुँदा है समा समान अंत्राल्दा हुदा है जड़ा डिस्टेन्स हुँदा है वह ऐस समान कहेंदा मतलब किया है कि कोई कार है कि जवें मेत्थो चलने स्टार्ट हुँदी है टाइममें नहीं है पहला एक कंटा फिर एक कंटा जवें दो कंटे होगे फिर त्यन कंटे distance के में दों 10 km करता है Good H कि समानटराल जोसे हो जिमें एत्थे भीwill कं नथे फर्क हेगा है समा जड़ा समान हे गाया समान अंतरालदा हुए तिया डिस्टेंस जड़ा वो अलग-अलग हुए ऐ समान हुए जवे पहना 10 किलो मिल्ट तया किती फिर 5 फिर 15 फिर 10 तो आके गाया non uniform motion एन्नु आपका कमांगे non uniform motion next जड़ी अपन definition पढ़ांगे वो हैगे जी दूरी दी दूरी जनु केंदने distance हंजी next definition आंदे दूरी दी English जनु केंदने distance SCQ10 जनु कोई वस्तु है वो एक स्तांतों जो एतों चलनी start किती हैने पहला 5 km चालेगे फिर दखनवाल दसी किलोमेटर चालेगे फिर पूरावल 5 km चालेगे स्तांत फिर उत्रवल दसी किलो मीटर चाले चाले तो एथ पॉइंट भी है के अन्दा मतलब है कि कोई वस्तु एक स्तान तो चल के दुज्य स्तान तक पहुँच दिया है ते जिन्नी भी ओ दूरी तया करती है उस दी लंबाई नो आपके क्वांगी डिस्टेंस यान की दूरी ऐसदा कि यह अन्दा सिर्फ मेगनिटूड होंदा है क्यान दा मतला कि एस दा सिर्फ परिमान होंदा है एन्दी कोई डारेक्षन नहीं होंदी यान की एन्दी कोई दिशाज़डी नहीं होंदी डिस्टेंस दी कोई वी दिशा नहीं हुंदी जिवें अपना एक्जाम्पल ले लिए कोई व्यक्ति है आए तो चलना स्टार्ट करता है इस तरह यह में चलके तेथे पॉंट बी है तेथे पॉंच जांदा है तैस विच की है का इस दुजी डाइग्राम तो साब पता लग दा है जिवें कि एस दी कोई डारेक्शन नहीं है कि यानि कि कोई दिशा जड़ी नहीं हुंदी ते अंदा सिर्फ क्यों हुंदा है मेगनिटूड हुंदा है यानि कि परिमान हुंदा है सिर्फ अपा वेल्यू नोट करने हुंदे जिवें परना पांची किलोमेटर चल लिया फिर दस पंद्रा ते वी ते ते यंदा सिर्फ ती किलोमेटर जड़ा किया है मेगनिटूड हुएगा प्रिमान हुएगा पर यंदी कोई दिशा नहीं हुएगी जिवें आब यक्ते तू गती करके एक स्थान तू दुज्य स्थान तक पहुँच दिया है ते जेडी लंबाई ओ तै कर दिया है उस पत दी लंबाई नोट अपा की कवांगे दूरी कवांगे ते दूरी दी गल करिए ता दूरी कदे भी जीरो नहीं हुँदी दूरी कदे भी जीरो नहीं हुँदी ते ना ही ते ना ही नेगिटिव हुँदी रणातमक भी नहीं हुँदी दूरी आदो पर्ट जड़े इंपोर्टन ने दूरी बारे कि दूरी कदे भी जीरो नहीं हो सकती ते ना ही कदे नेगिटिव यानिकि माइनस चे दूरी कदे भ नेक्स्ट जड़ी important definition आ दिया ओ है गे जी विस्थापन दी विस्थापन important है गे जी very very important विस्थापन जिनुके दिने displacement displacement एस ची क्यों दा है example नाँ समझ देया जैसे एत्थे कोई वेक्ती खड़ाया point A थी आ पहला 5 km चलेया पूरवल फिर 10 km चलेया उत्तरवल फिर 15 km चलेया पूरवल तर बाद चे 5 km चलेया दख्खावल आ point B है गए तो विस्थापन की होंदा है विस्थापन होंदा है जी जड़ों कोई वस्तू एक थां तो दूसरी थां छोटे यते सिद्धे रस्ती रहें गती करके अंतिम पढ़ाते पहुंचे और उन्हों अपकी कमाँगे विस्थापन जीमें एन्ने जाणा सी point B वल एक ता हुंदा है जीमें एवें करके जावें इस तरह तो दुज्या एका सिद्धा जावें एस तरह एतों लेके B तक सिद्धा जीमें डिस्टेंस तेकरे B तक हैं तो पंज आओ गया ते 15 आओ गया टोटल वी किलोमेटर चेंदा जीमें डिस्टेंस है वो कवर हो रहे है यानि कि अन्नों अंतिम पड़ाता कि वी किलोमेटर चे जा सकता है ते आज जीमें छोटा रस्ता हुंदा है यह अपके विस्थापन पर फिर्त रपीट कर देने या दुज्य डाइग्राम चे एक्स्पेर्न आता होगी दूरी ते जीमें ओं शोटकट हो न्युक्हों पां वेश्टापन कने आप अपपर पर ना कित्वासिक की दूरी दी कोई डारेक्शन नि ह 걱정 दी दूरी दी मेट और कोई दिशा नि ह тонा ते विस्थापन दी दिशा उन दी अबिस्थापन दिशा में जिसे वे एकें बुरेंक नरे रुछां दे ते आकी ह्याएं लिकी दी दिशा होंधी आ है ते मेगन contrude तह होंधा ही है के stesso है कि विस्थापन दा परिमान दे दों में होंदेन है दूरी दा सिर्फ परिमान होंधा है । डेफिनेशन अजड़ी फिर तो रपीट कादिनिया विस्थापन दी कि एक स्तान तों दुज्य स्तान तक जान लई, जड़ा shortcut आपा वर्थ देयां, उनू आपा की कवाँगे विस्तापनु जीए ऐस व्यक्ति न स्कूल वल जाना सी एंद्थे, point okay वी वल आना सी, त्या shortcut नाळें एंद्धे आ जानदा हैं इनू आपा की कवाँगे जोड़ों कोई वस्तू एक ठाथव दूसरी तोख छोटे आतर सिद्ध रस्ते रहें गति करके अंतिम पढ़ा तक पहुंचे उन्हों, आपकी किकमां गें विस्तापन ते विस्तापन दिखी हैं, दिश्या भी हुंदी हैं, ते डारेक्शन भी चड़ी हुंदी हैं ते विस्तापन दी गाल करिये ते विस्तापन नेगिटिव भी हो सक्दा हो सक्दा विस्तापन जड़ा नेगिटिव भी हो सक्दा ते आज जीरो भी हो सक्दा डिस्प्लेस्मेंट जड़ा जीरो भी हो सक्दा नेगिटिव ते जीरो भी हो सक्दा डिस्टंस ली आपं गगल केती थी कि डिस्टेंश कदे भी जीरो नहीं हो सकता तो फॉर याच करने किती थी कि बा सकत करने कि पनल जेंगेडिवी हो सकता थे सुन्हेरत रेखनद करने गयद राव तो इस्तापन दी गयल कि इतनी की शोटकट है शोटकट की एगा तहां आगे तो जीरो ती वापस जीमें ए माइनस से ए करते ये तो की होजेगा जीरो एंदर जड़ा डिस्प्लेस्मेंट की हो जाएगा जीरो हो जाएगा कि अनले एंदर चीए कल तुसरी याद रखनी है कि जड़ा डिस्टेंस होता है वह कदे भी डिस्प्लेस्मेंट तो कटनी हों डिस्टेंस अ कदे भी डिस्प्लेस्मेंट तो कटनी होंदा कि डिस्टेंस एक जड़ा दूरी कदे भी रिस्तापन्तों कटने हुँदी नेक्स्ट डेफिनेशन पढ़ देया है हम जी नेक्स्ट जड़ी डेफिनेशन आंदिया हो है कि जाल यानि की स्पीड चाल बार आपना पढ़े है कि उन्दा है चाल बराबर दूरी बटा सम जी यह एंदी डेफिनेशन की कहन दिया है कि किसे गती करनवाली बस्तु द्वारा किसे गती करनवाली बस्तु द्वारा इकाई समय विच एकाई समय विच तै किती हुई दूरी और आपकी कमाँगे चाल कि एकाई समय विच तै किती हुई दूरी नूँ आपकी कमाँगे चाल और चाल देखला इनले किती हों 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 ह् दूरी विच एकाई हुई तै किती हुई दूरी और आपकी कमाँगें मीटर पर सेक्ड जड़ा दूरी दाखी मातरक मीटर के टाइम दा सेक्ड तो चाल दा मातरक क्यों दा है मीटर पर सेक्ड नेक्स डेफिनेशन पढ़ देया झाले एकगल हो और तुसी त्यांचे रखनी आज चाल दी कोई डिरेक्षन नहीं हों दी दिशा जडी नहीं हुं धी यह है की एकौ स्केलर क्वांटिटी जीदि कोई दिशा केellar क्वांकिटी इन्धा सिर्फ क्यों धा ilॉन्हों ilgili सिर्फ इन्धा पली मानों धा समान चाल मैं परको दोड़ी टाय के लेडां ध्यां पर पहला ही पड़ते हैं समान force तक अमुद एक समान केरिन रिपना ँर्फी सम्रीन कोगहेरा समाने हुई पैसे समान पैए और खेकोल लेकोगन समस्टमारी तोरों पैसे समान है उन्हों अपके कमांगे समान चाल जैसे वेचे समान तराल भी सेम हुए मतलब गैप समेदा भी सेम हुए ते जड़ा डिस्टेल्स ते करदा हुए उन्दा भी गैप है जड़ा सेम हुए उन्हों अपके निया समान चाल ते नेक्स्ट एंद ची आंदा है ओस्त चाल ओस्त चाल एवरेज स्पीड ची की हुँदा है किसे वस्तु द्वारा एकाई समय विच तैय कित्य हुई वापा की को आगे ओस्त चाल जा फिर इंगलिश ची कहते है निया एवरेज स्पीड एसे विच की हुँदा है टोटल डिस्टेंस बठा टोटल टाइम टोटल टाइम एन्हों अपा की कहने निया एवरेज स्पीड जे एवरेज स्पीड दी आपा एग्जांपल लिए जिवें कोई वस्त हुआ है ए पोइंट तों बी पोइंट वाल जान दी है पहले एक कंटे व कंटे होगी एन्दे वे चिलो मिटर ते 10 कंटे चे त्फिर 10 किलो मिटर त्पहां अप्प एवरेज स्पीड कड़ी तैकी हुदा है ुठाईस गी dość天ड बलस हुआ हुटे दास किलो ब मिटर ह regra vata वेग वेग दी वेग की होनदा है किसे वस्तु द्वारा 61 समय विचे किसे वस्तु द्वारा 61 समय विचे किसे खास दिशा विच तै किती दूरी नो अपना वेग यानि कि विलोस्टी फिर तो रपीट करते हैं किसे वस्तु द्वारा एकाई समय विचे विशेश दिशा विचे तै किती हुई दूरी नो अपना वेग करते हैं वेग की हुँदा है जी वेग इस इकल टू किसे विशेश दिशा विचे तै किती दूरी बटे चे लगया समय एंदा सिंबल हुँदा है टी ते दूरी दा कि हुँदा है एस ते वेग दा वी एंदे जी गल्ला ही है किसे खास दिशा विच और दिशा विच आईए ता आ के डी है क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी एंदे उत्ते आप आएस तरह आंदा एरो लादांगे एस दे उत्ते क्यांदा मतलर किये है कि एंदी क्योई इक पर्ट्र क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी क्योंकि क्योंकि एंदी क्योंकि हास दिशा होंदी दे ञास कि यूड़ भिने之前 के दिन सक्रवपर्ब होगा किसे अ कि द्रोग का थे सच दिसरीready इपसी किसे डियरेक्ष्ण होगा कि कि से बिलॉस्व सब्सक्राइब कीषे ता ऊंडे विछ कि चाल ना एंथ पाकी किसी चाहलो seeing तो उसी याद रखना है वेग की है गा है वेक्टर क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी के डिए हुंदी है जिदी कोई खास दिशा हुए तेंदा सिंबल हुंदा है जिए अपना हुथे सर्दे उत्ते इस तरह दा एरो हेडल आदे लिया जिए एस बट्रे में टी वी इस इकल टू एस दे उते आपा एरो हेडल आदे लाए क्योंकि आ की है गा है बिक वेक्टर क्वांटिटी एंदे विच की आ जानता जी समान वेग ते एसमान वेग ता विलोस्टी चे आपां अग्गे दो पोइंट याद रखने है फर्स्ट एग है समान वेग ते दुझा एग है एसमान वेग समान वेग जी कुँँ दै की समा अंत्राल भी समान होए समा अंत्राल भी समान होए ते उन्दी जड़ी दिशा भी होए ते जड़ी दूरी ते करे ओ भी समान होए यह एंदा मतलब जी में ए तो लेके बी तक कोई कार जा रही है और एक दिशा वीचे एक खास दिशा वीचे समान डिस्टन्स जड़ा ते करे पहला दस किलोमेटर फिर अगे एंदे विच भी 10 किलोमेटर नेक्स्ट कंटे वीच भी ते तीजे कंटे वीच भी 10 किलोमेटर समान अंत्राल नाल कि दिशा भी ते दूरी भी आना दिकी हुए समान होए यहनों आपकी कहांगे यूनिफॉर्म विलोसिटी दूज्यांद है नोन यूनिफॉर्म विलोसिटी ऐसे विच की हुएगा कि किसे वेग नूँ उस समय आपा ऐस मान वेग वांगे जदों की हुएगा दो कंटेशना ने फरस्ट ए अपनी ए अपनी दिशा बदलदा हुए दिशा बदलदा हुए दूजी कंटेशन की हुए चाल भी बदले चाल भी बदले ते तिजी कंटिशन आपा जैका ये ततिजी हुएगी जिन्दे विचे दो में चीजा बदले चाल थे दिशा चाल थे दिशा दो में बदले है ये अपकी कमांगे नोन उनिफर्म विलोश्टी या फिर ऐसमान वेग की कंडिशन न ने दिया फर्स्ट रिगा कि ये अपनी दिशा बदले चले दिशा भी बदले 10-5 km फ़र पर 30 कंट घंटा फ़र 5 कंट से बाद चीफ क्धा पर तिज़ा पुट की सी है चालते दिशा दो में बदले जिए S डाइग्राम उचे चालते दिशा दो में बदल रहा ने नो आपकी कहांगे S मान वेग S मान विलोज़टी नेक्स्ट अपन डेफिनेशन बढ़ते हैं नेक्स्ट जड़ी डेफिनेशन आदि है अपने कोलो उन दिया परवेग परवेग इंग्लिस चैनल के देने एक्सलरेशन उन परवेग की होंदाजी किसे गती करदी हुई वस्तु दे किसे गती करदी हुई वस्तु दे वेग विचाई परिवर्तन वेग विच आये परवेग के देने आये परवेग की होंदाजी एक्सलरेशन की होंदाजी किसे गती करदी हुई वस्तु दे वेग विच आये परिवर्तन दी दर नुँ अपकी कहांगे परवेग परवेग की हुँदाजी वेग विच परवेग विच परवेग विच परवेटन बटा इस परवेटन विच लग्या वाद शमाधी इस परिवर्तन विच लग गया समा यह नूँ अप्पा की कमांगे परवेग जी में कोई कार है वह यह तो चल्मा स्टार्ट हुन दिये पॉइंट यह थो बीवल जा रही है वह अपड़े जड़ी किया है स्पीड आओ काटवाद कर रही है पहला पंच किलोमेटर परती कंटा फिर दस किलोमेटर परती कंटा फिर फंदरा किलोमेटर तिया किया है अंदेचे जड़ी वेग विच परिवर्तन आ रहे है विलोस्टी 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 विच परिव अब आप पड़े है परवेक की हुंदा है चेंज इन विलोसिटी रेग विच परवत्तन बटा टाइम और चेंज इन विलोसिटी यह विच तुछ याद रखना है जी इनिशियल विलोसिटी जिन्हों के इन देने शुरुआती वेग यह उन्दा सिंबल होंदा है यू ते एक होंदा है फाइनल विलोसिटी अंतिम वेग जिवें एत्थ ही अपां गाली किती सी परणा पांच किलोमेटर परती कंड़ा चली सी फिर दस किलोमेटर है आग कि एगा है नाचे परिवर्तन आ रहे है पांचे तों दस हो रहे है ना तो एन्नों आपक इस तरह लिखांगी एक्सेलरेशन इस इकल टू किये गा है चेंज इन विलोसिटी बटा टाइम केंड़ दा मतला कि शिर्वात्ती वेग परना यू हेगा सी माइनस परिवर्तन होके कियो गया वी एना दो आदे डिफ्रेंच बटा टाइम एन्नों आपके निया एक्सेलरेशन कि चेंज इन विलोस्टी बटा टाइम और विलोस्टी दा अपा मात्रक पड़ चुकी सिकी हेगा सी विलोस्टी इस इपूल तो हेगा सी डिस्प्लेस्मेंट बटे चे टाइम कि विस्तापन बटा समा एन्नों आपके किया सी वेग विस सब्सक्राइब कोई भी दूरी होए डिस्टेंस होए यहनु आप मेटर चे मापते हां ते बटा टाइम टी आता होगे विलोस्टी था ते नाले एक टाइम पहलना था जी एगसी थले नेक्स्ट पेज ते करके बखाना था लूँ अपपा पाल रहे जी परवेग वारे परवेग की होंदा है जी वेग विच परिवर्तन बटा समा याने की परिवर्तन विच लग्या समा परवेग नूँ आपा ए नाल दर्शान दे हां जी a is equal to v बटा t आ फोर्मला बनजेगा वेग विच परिवर्तन और v दी था आपके लिखना है u minus v बटा t जड़ा पहला ही है गए इस change इन्हे विलोस्टी बटा टाइम इन्हों आपकी कहता है एक्सलरेशन और विलोस्टी दे फोर्मल दे गाल करिये ता आपका पाड़ चोंके से v is equal to की हैगा सी displacement बटा टाइम यान की विस्थाप्पन बटा समा आपकी हैगा सी वेग और विस्थाप्पन नूँ आपका मेटर चे मेजर करते हैं ते टाइम नूँ टे नाल ते आपकी लिखदांग मेटर की बटा समा बटे चे टे आज ने एक टी हेगासी आप पहला ही हेगासी और टी किन्द चेंद सेकंड चे टाइम आपका लेना सेकंड चे तेन ता मातरक की बादगेगा आउते जागे माइनस मीटर सेकंड दी पावर माइनस दो आक ने हो जेगा excitement दा जला मातरक SI यू रिटकी होजेगा मीटर सेकंड दी पावर माइनस दो नेक्स्ट आप आ इंदेचे ही पढ़ देया कि आभी एक समान होंदा है एक समान परवेग ते दुझा इंदेचे होंदा है एक समान परवेग कि जबों किसे गत्ती कर दि वस्तुदा समेद एंतराला विच वेग विच एक समान परवेग तन होई है कि जदों टाइम चेंज होवे एक कंट है एक एक गंटा ते वेग जड़ा वह भी सेम रहे पहला 10 km एंगसी फिर भी 10 अग नेक्स चे भी 10 km तो एन्नो अपकी कमाँगे एक समान परवेग नागए तो एक कहस डियरेक्शन वीच है तेया कर दी होएगी डिस्टेंस जिढा एन्नो अपकी कमाँगे एक समान परवेग तो दूज्या की एगा है समय दाथ राल सेम होएगा यह थे भी एक कंटी दफरक ते यह थे भी एक कंटी दफरक पर डिस्टनस से जड़ा हुआ लग लग हुए इस तरह यहनू अपक की कमांगे एस मान परवेग एस मान परवेग नेक्स्ट अपन डेफिनेशन बढ़ देयां नेक्स्ट अपन डेफिनेशन करांगे सदीश राशी सदीश राशी जिन्नू केंदेने वेक्टर क्वांटिटी जिस राशी दा परिमान होवे जिन्नू अपक केंदेयां मेगनिटूड ते नाल नाल उस दी दिशा विए जिस राशी दा परिमान होवे यान के उस दा मेगनिटूड होवे कोई नाल दी नाल उस दी दिशा विए यान की डिरेक्शन भी होवे उन्हों आपकी कमांगे सदिश राशी जेकर आपका सदिश राशी दी कोई एक्जाम्पल लए ये तां फोर्स जड़ी इन इस सब तों बैस्ट एक्जाम्पल है गया है बल की मैं क्लिर कर दें थे एत्धे कोई विक्ति है जो इस बोक्स नों फोर्स लगा रहे हैं आज पौइंट एग है ते आज पौइंट बीए गए अब फोर्स लाके इन बोक्ष नो पोइंट बी तक ले जान दा उन्सुसिवे को फोर्स होंदा कि ये पपला पता होना चाहिदा है फोर्स इस इकल टू टू हुंदा है मास इन्टू एक्सलेरशन इन्टू एक्सेलेशन की हुँद है प्रवीग कि किसे वस्तुम अपनव फोर्स लगाके उन्दा जिडा पार हुए उन्हों अपनव एक्सिल्रेट कर दिये एक थाँ तो दुजी थाँ एक्सिल्रेट कर दिये दुजी एक जांपनाल समध्यां जिते कोई गोला पे आए एक्ति छी यंद αυτाना है यूद्रत आपके की कहांगे nौन यूई मास खांस आपक की कर रहें ao इतना योक्ति मैं एक्सलीटेशन ही हो मास स्वाग्टि अधिक्छा सस्य ने इशाच दी खाड़ेक्षािन विछ लाहेए ईस डाड़ेक्षण विछ यह नहीं हो सकता ना यह थो इसने किसी खास डिरेक्शन विछ फोर्स लाय है थे बोक्स नों मूव किता है तो आएंधी किया है सब्तों वद्या एक्जांपल है गिया सदिश राशी दी वेक्टर क्वांटिटी दी मतलग है कि जिस दा कोई ना कोई परिमान हुए magnitude होए तो किसे खास दिशा वे से मूव करदा हुए और आपके किवांगे वेक्टर क्वांटिटी यहां होर एक्जांपल मैं तो लिखा देना वेक्टर क्वांटिटी दी दिया विलोसिटी होगी वेग इस तो इलावा फोर्स बल नेक्स्ट है एक्सलिडेशन पर वेग इना सारे यहां दी कोई ना कोई खास से डारेक्शन होंदी है ते में एक टूटता सारे यहां दा होंदा है नेक्स्ट है एक एंगुलर विलोसिटी एंगुलर विलोसिटी नेक्स्ट है डिस्प्लेस्मेंट इस तापन वी किये एक वेक्टर क्वांटिटी है एस तो इलावा नेक्स्ट है मेगनेटिक फिल्ड यानि कि चुंब किये खेत्र आख विद्टर क्वान्टिटी तो ये सरी एकजम्पल ने में वेक्टर क्वान्टिटी आ और क्वान्टिटी नेक्स आप पर दयां कि गएसे हुआ दिश řाशी यहुंत क्वान्दिटी उसकि विच शाख दॉल Bjork le जिस्दा सिर्फ परिमान होए ते कोई दिशा ना हो फिर तुर पीट का दिन्या स्कैलर क्वांटिटी की हुँ दिया है और आशिद जिस्दा सिर्फ मैगनिटूड होए परिमान होए पर उन्दी कोई डारेक्शन ना होए डारेक्शन ना होए सिर्फ मैगनिटूड होए उन्हों आपकी क्वांगे स्कैलर क्वांटिटी जिवें एक्जाम्पल ले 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 लेंद्ध दी लेंद्ध लंबाई लंबाई दी एक्जाम्पल लंबाई भी की एक स्कैलर quantity एन दी किया है कोई direction नहीं हुंदी पर यंदा magnitude हुंदा है इसे तरह बाकी example दी भी गाल करिए scalar quantity दी तो next है गा है distance अब अपड़ चुके है दूरी इस तो इलावा time time समा मास एनि पार द्रव्यमान द्रव्यमान कहा सकते है नूँ next एक है current इस तो इलावा area speed वर्क डेंस्टी कंतव पावर एनर्जी उर्जा दे वोल्यूम आई तरह ए सारियां के आने scalar quantity एनद सिर्फ क्यों होंदा है scalar quantity की है सिर्फ magnitude होंदा है एनदा परिमान होंदा है एनन दी कोई दिशा नहीं होंदी तुस्षिया इस अब वेख सकते हो एनना दी कोई दिशा जड़ि नहीं हो सकती एरिय दी, स्पीड दी, वर्क दी, डेंस्टी दी, बावर दी, एनर्जी दी, वोल्यूम दी, इना दिखिया है, कोई दिशा या डारेक्शन नहीं हुन दी, सिर्फ की उन्दय ना दा मेगनीट हूँ इना अपके कमांगे, अदिश राशी नेक्स्ट जड़ी डेफिनेशन आदिया है, वो हे गजी चक्राकार गति चक्राकार गति क्यों जिए है, कि चक्राकार पत थे, जेकर कोई वस्तु गति कर रही है, तो उन्दों आपके कमांगे, चक्राकार गति ऐसे विचे आगे एक समान चक्राकार गति हों दिये, एक समान चक्राकार गति एस विच की होता है कि जेकर कोई वस्तु अजूरी एक समान गती नाल किसे चक्राकार पात्ते गती कर रही है जिस उस दा परवेग केवल गती दी दिशा विच ही बदलदा होए उसनों अपकी कमागे एक समान चक्राकार गती फिर्टोर पीट कर जन्या एक समान चक्राकार गती ओ गती है जिस विच परवेग कार्न केवल गती दी दिशा विच ही तबदल्ली होए जद की वेग दे परिमान विच कोई तबदल्ली ना आवे उन्हों अपकी कमागे चक्राकार गती नेक्स तों बाद आंदा है कोणी वेग कोणी वेग की होंदा है कि कोणी विस्तापन दी दर नू कोणी वेग केंदे इंदा फोर्मुला की होंदा जी कोणी वेग कोणी वेग सिंबल एग विस्तापन बटा समा कोणी विस्तापन अपका थिटा नाल रिप्रेजेंट करांगे ते समय नू टी नाल ते आफ फोर्मुला जीडा कोणी वेग दा तुस्य याद करना है नेक्ज्ट पढ़न देया है तो कोणी वेग दी जीडिक यरी गया है है उस होंदी है रेडिय है रेडियन कोणी वेग दी काई है सर pay के शैके सरे चोत्ते आइडी पर सेकेड़ आहेगे ञवल कौने वेक दी इकाई आइजी नेक्स्ट आप्डान गर्ल कր दियाँ दूरी अति विस्तापन दे अंतर वारे इंपोर्टेश ऺि आन्नों पता होना चाहिद दूरी अति विस्तापन विजक्कार की अंतर हीya करदें आजी, फर्स्ट पॉइंट दिता है, गतिमान वस्तु द्वारा तै किती गई, पत दी लंबाई नो दूरी किया जाते है, कि कोई वस्तु ए है, वो बी तक जन्दी है, किसी तरह भी जावे, जड़ी जिन्नी भी लंबाई होएगी, यस नो अपकी कमाँगे, दूरी, जाने कि डिस्ट है, तो जे पासे वेखिए, किसे निश्चित दिशा विच, अन्तिम अते अरंबिक स्थिति दे विचकार दे दूरी नो अपकी कमाँगे, विस्तापन, जे पॉइंट A है, पॉइंट B, फिला इस तरह जान्द है, यह में करके, कुम के, फिर यह में करके, नेक्स्ट पॉइंट कि एक है, दूरी इक अदिश्च राशी है, अदिश राशी आपका पढ़ चुके हैं, जिस दी कोई दिशा ना हुए, उन्हों आपके कहांगे, अदिश राशी, मतलत जिस दी कोई दिशा ना हुए, दुझे पासे गल करिए, विस्तापन दी, तब विस्तापन विच की दिता है, विस्तापन एक सदिश राशी है, याने यानिक एक वेक्टर क्वांटिटी है ते दूरी की एक स्केलर क्वांटिटी नेक्स्ट पॉइट की दिता है इस दे निरूपन लई दूरी दे निरूपन लई शिर्फ परिमान दी लोड हुंदी है यानिकी सिर्फ मेग्निटूट दी चुरूरत है कि वेल्यवीन दी की जूरी वास्तै जिवे पांज किलोम्टरा में चलके अपपहल्ण डाराइग्राम आनना इहती है ऐंदी बिच किए हैं सिर्फ परिमान्त इज जूर तुड़ तूढ़िया एक अनू आपप पूरस करके सिर्फ डिस्टंस करना किनन्यद्स है कहें एन्ऩ आपके कहा की दूरी एंद फचि परिमान्त इजूर तूढ़िया है लुन दा हुत्ते एरो हैट इस तरह एक्जामपल दस यह दी तब फोर्स जेड़ी की एक वेक्टर क्वांटिटी एंदी एक्जामपल दे यह दूरी थी तब लैंथ जेड़ी है वह एक की एगिया है स्केलर क्वांटिटी यानि की अधिश राशी नेक्स्ट आप एक डेफिनेशन ले लिए दी शोरी एक्जामपल ले लिए एक एक दोवांदी थी तब फर्स्ट एक्जामपल वेको दूरी थी जिमें कोई व्यत्तिय थे खड़ा है आएक पत्थर उत्ते वालनों सुट्दा उत्ते वालनों सुट्दा है पत्थर जिमें उत्ते जान लेए एच डिस्टेंस जड़ा ते करता है ते उत्ते जाके वापिस भी आवेगा ये टावल तब वापिस आन लेए एच डिस्टेंस जड़ा है ते वापिस आन लेए एच डिस्टेंस ते करेगा ते अपने दा कु हो जेगा h plus h, यानिकी 2h, कि उत्ते जान लेवी h distance लेता है, तो वापस आन लेवी h distance लेता है, दुझे पास से आपा विस्तापन दी गल करिए, यह तरह उत्ते वाल से 10 है, h distance दे, वापस तो आके, वापस उसे distance, उसे point दे आजेगा, h distance लेके, पहली definition तो है clear कर दे निया, कि अंतिम दिश्या थे अरंबिक स्थितियां, विचकार दूरी, विचकार दूरी नो अपकी के नया विस्तापन है, तो starting तो लेके, यह तरह चला जाएगा, अंतिम तक, अंतिम तो फिर अरंबिक तक आ जाएगा, तक टोटल आपस जड़ी दूरी करते हैं, तक ही होज़ेगा जीरु कि हो जाएगा जीरो, अंकी हो जाएगा, जीरु, पैसे जड़ी, एक्जामपल नान तो अर्णु क्लीर हो जाएगा, विस्तापन की होँदाय थे, दूरी जड़ी की हों दिया, नेक्स्ट आपा पढपर देया, चाहल आथे, वेगविचकार अंतर, प्रस्ट ते किती दूरी नू अपकी कहने है चार किसे इकाई समय विच ते किती दूरी नू अपकी कहने है चार चार इस इकुल्टू क्यों हुँदा है दूरी बटा समा दुझे पासे वेग दे हैं 21 समय विचे किसे निष्चित दिश्या विच ते है कि तो ही दूरी नो आपकी गाँगा वेग वेग क्यों था है विस्तापपन बटेजे समा कि किसे इकाई समय वीचि किसे निश्चित दिश्या वीच दिश्या वीच के ता ता आपा होते एरो हेडल आदेने है कि आ कि हैगा एक वेक्टर क्वान्टिटी जिदी दिश्या होए अंगों आपके कणिए Ja दिशा ना हुए नहों आपके कवांगे Scalar 16 इंटिक से लही सिर्फ परिमाण दी लोर हूंदी है यानि कि इसले सिर्फ मेगनिट्ूर दी जुरूरत जड़ी हुआँ असेट परते प्राइम इसलब प्रिमार भी होएगे न Bryce थिय Edition उत्र ब्राइट एपरें 10 मित Cancer Minh भी होएगे नेक्स्ट वेख देयां ये हमेशा तनात्मक होवेगी जाने कि चाल जड़ी हमेशा की होवेगी पोजिटिव होवेगी ते दुझे पासे की है गया है ये तनात्मक ते रिणात्मक दो में हो सकते मतलब जड़ा वेख है वो पोजिटिव भी हो सकते ते नेगिटिव भी हो सकत नेक्स्ट पॉइंट है गाया इसनों अपां एरो नाल प्रदर्शित नहीं कर सकते जाने कि तीर नाल एननों अपां नहीं दर्शा सकते तीर नाल प्रदर्शित नहीं कर सकते तेर दरले पासे वेग नों अपां तीर नाल प्रदर्शित कर देया जाने कि एरो हेडर नाल अपा यह नहीं रिप्रजेंट कर देयां नेक्स्ट आप हां कुछ पोत्थिक राश्यां दे चिन ने जड़ी याद करांगे पोत्थिक राश्यां दे चिन यह चिन जड़ी द्वानू बतावने चाहिए देने फर्स्ट है समा अंदर चिटा सिंपल हेगा वो हेगा टी नेक्स्ट हेगा चाल दे सिंपल हेगा वी नेक्स्ट हेगा दूरी दे सिंपल हेगा हेगा नेक्स्त है अरमबिक वेग एन्दे चड़ा सिम्बल होंद है अरमबिक वेग दा ध यू छोटा नेक्स्त है अंत्याम वेग इसदा जिड़ा सिम्बल होंद है छोटा वी नेक्स्ट एगा है परवेग इसता सिम्बल हुँदा है ए नेक्स्ट एगा ओस्त वेग इसता सिम्बल दा वड़ा वी थी एटा एवरेज विलोस्टी एसता ए जड़ी सिम्बल है तो आनू याद होने चाहिए ने एक्साम सित वाड़ेकोनों पुछ साके दे अंतियो में वेग दा जड़ा सिम्बल होएगा चोटा वी होएगा हाँजी आज दी वीडियो एत्ते ही स्माप्त कर देयां एस चेप्टर दे जिन्ने वी कोशन बनगे ओ असी एक वीडियो विच्च कवर करावांगे जिस विच्च सिर्फ MCQ होणगे जेकर तो अनूँ वीडियो चंगी लगी है तब वीडियो नू लाइक करेओ ते ज़्यादा तो ज़्यादा अपने दोस्तों दे नाल शेयर करेओ वीडियो न तुसी वर्ट से फेस्बुक इंस्टाग्राम ते बाकी होर भी एप नाल तुसी शेयर कर सकतेओ जेकर तुसी साड़े चैनल ते नए हो ता चैनल नो जरूर सब्सक्राइब करेओ ते नाल लगे बेल आइकन नो भी प्रेस करेओ ता जो तुसी अनू साड़ी हर एक नए वीडियो दो नोटिफिकेशन टाइम नाल मिल सके मिल दें आँ नेक्स्ट वीडियो चे ओदों तक दे लई टेक केर